बॉल्वुड स्टार्स की तरह उनके बच्चे भी अक्सर लाइम लाइट में बने रहते हैं। कई स्टार केड्स ने तो फिल्मों में एंट्री कर अपनी एक अलग पहचान बना ली हैं। तो वहीं कई ऐसे भी हैं जिन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम तो नहीं रखा लेकिन अपनी खुबसूरती के वज़ो से फैंस के बीच चर्चा में बनी रहती हैं। इन्ही में से एक मिथुन चक्रवर्ती की लाडली बेटी दिशानी चक्रवर्ती भी है। मिथुन चक्रवर्ती की खुबसूरत बेटी दिशानी चक्रवर्ती उनकी गोद ली हुई बेटी हैं। जो देखने में किसी आक्ट्रिस से कम नहीं। दिशानी सोशल मीडिया पर च्छाई रहती हैं। मिथुन ने अपनी इस गुडिया सी बेटी को गोद लिया था जिसका नाम उन्होंने दिशानी रखा। वहीं दिशानी अब बड़ी हो चुकी हैं और अब वो बेहद होट और ग्लैमरस दिखती हैं। दिशानी ने भले ही फिल्मों में एंट्री ना ली हो लेकिन वो सोशल मीडिया पर खासा एक्टिव रहती हैं। वो अक्सर अपनी खुबसूरत तस्वीरे सोशल मीडिया पर शेयर करती हैं और तारीफे बटोरती नजर आती हैं। बता दें कि दिशानी सिर्फ खुबसूरती ही नहीं बलकि बेहद स्टाइलिश भी हैं। इस बात का अंदाजा आप उनकी इन तस्वीरों को देख कर रगा सकते हैं। उनकी अलग-अलग स्टाइलिश तस्वीरे सोशल मीडिया पर चायू रहती हैं। दिशानी की फैन फॉलोइन भी किसी सिलेब्रिटी से कम नहीं है। इंस्टाग्राम पर उनके 80,000 से भी ज्यादा फॉलोवर्स है। फैन्स के बीच उनकी दिवानिकी का आलम ये है कि उनकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर आते ही चाय जाती है। दिशानी अपनी तस्वीरों के चलते अक्सर चर्चा में रहती है। उनका फैशन सेंस बॉलिवुट की बड़ी बड़ी आक्ट्रिसेस को टक कर देता है। भले ही दिशानी मिथुन की गोदली हुई बेटी हूँ लेकिन उनकी परवरेश मिथुन चक्रवर्ती ने बिल्कुल राचकुमारी के तरह की है। मिथुन ने दिशानी को सबसे महंगे स्कूल में पढ़ाया। यहां तक की आगे की पढ़ाई के लिए विदेश भी भेजा। दिशानी न्यू यॉक फिल्म अकैडमी से पढ़ाई कर रही है। दिशानी न्यू यॉक से भी अक्सर अपनी तस्वीरों और वीडियों फैंस के साथ सोशल मीडिया पर शेयर करती है। दिशानी पूरे परिवार की लाडली है। वो अपनी तीनों भाईयों महाक्षय, नमाक्षी और उश्मय चक्रवर्ती की चहेती है। और मम्मी योगिता बाली की सबसे फेवरेट। बीते दिनों दिशानी को लेकर खबरे थी कि वो बॉलिवुट में कदम रखना चाहती है। हाला कि वो पहले कई शौट फिल्म्स में काम कर चुकी है। दिशानी ने अपना आक्टिंग डेब्यू 2017 में आई शौट फिल्म होली स्मोक से किया था। इस शौट फिल्म का निर्देशन उनके बड़े भाई उश्मय चक्रवर्ती ने किया था। इसके बाद दिशानी अंडर पास नाम की एक और शौट फिल्म में नजर आ चुकी है। शौट फिल्मों में उनके अभिने को काफी पसंद किया था। बहीं ताजा रिपोर्ट्स की माने तो अब वो बहुत जल्द बॉलीवर्ड में कदम रख सकती है। आपको बता दे कि मिथुन चक्रवर्थी ने दिशानी को नब्बे के दर्शक में गोद लिया था। दरसल दिशानी को उनके माता पिता ने एक कूड़े दान के पास रख दिया था। जहां से उन्हें एंजियों ने बचाया था। रिपोर्ट के मुताबिक जब ये बात मिथुन चक्रवर्थी को पता चली तो वो पतनी योगिता बाली के साथ उस बच्ची को गोद लेने के लिए पहुच गए। बाद में दोनों दिशानी को गोद लेकर उन्हें अपने घर ले आए। और अपने तीनों बेटों के साथ ही उनकी परवरिश की। ब्यूरो रिपोर्ट। हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार इंटर्टेन्मेंट के लिए जुड़े रही हमारे साथ और देखते रही है E24